Hello students, Maths class 4th exercise 2.6 question number 6. Change the position of the digits to get the greatest six digit number. Digits की पोजीशन चेंज करनी है टू गेट करने के लिए Greatest सिक्स डिजिट नंबर, यानी कि सबसे Greatest बड़ा सिक्स डिजिट का नंबर हमें बनाने के लिए डिजिट्स की पोजीशन चेंज करनी है, जो नीचे स्टेटमेंट गिवन है। नाउ ए पार्ट है, ए पार्ट में स्टेटमेंट हमें क्या गिवन है, एक नंबर गिवन है six nine eight two four two, यानी कि six lakh ninety eight thousand two hundred forty two ये नंबर हमें गिवन है। इससे हम इसे Greatest सिक्स डिजिट नंबर लिखना है। क्या लिखना है? Greatest सिक्स डिजिट नंबर। तो हम यहाँ लिखेंगे greatest six digit number. Greatest six digit number लिखना है तो आप सबसे पहले इसमें से क्या करोगे, Greatest लिखना है तो यानी कि सबसे पहले जो सबसे बड़ा, बड़ा वाला डिजिट है इनमें से वो चूज करोगे, उसे आप सबसे फर्स्ट में लिखोगे। सबसे बड़ा डिजिट कौन, Greatest लिखने के लिए सबसे बड़ा डिजिट पहले लिखेंगे, स्मॉलेस्ट लिखने के लिए सबसे छोटा लिखते थे, तो Greatest लिखना है आपने तो सबसे बड़ा डिजिट है इसमें से सबसे बड़ा डिजिट आपने चूज किया है नाइन, तो नाइन लिखेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल, देन उससे छोटा एट, एट यहाँ लिखेंगे, देन सिक्स, उसके बाद सिक्स आएगा, फिर उससे छोटा है फोर, फोर लिखेंगे, then two, two double time given है तो लास्ट में भी क्या आएगा टू, तो कोमाज लगा दो, तो ये क्या बन गया nine lakh eighty six thousand four hundred twenty two. इन डिजिट्स की प्लेस चेंज करने के बाद सबसे Greatest सिक्स डिजिट नंबर आया है। नाउ बी पार्ट, बी पार्ट में भी स्टेटमेंट आपको गिवन है, इससे भी Greatest नंबर हमने लिखना है, इनको यूज करके Greatest नंबर, Greatest नंबर लिखना है तो सबसे पहले सबसे बड़ा डिजिट आएगा यानी कि नाइन, प्लेस चेंज करना है हमने, यानी कि ये लास्ट में टेंथ प्लेस पे था, यहाँ पे नाइन क्या था टेंथ प्लेस पे था, लेकिन हमने प्लेस चेंज कर दिया, Greatest नंबर लिखना था, हमने प्लेस चेंज करके लाख प्लेस पे लेके चले गए इसे। नाइन के बाद जो बड़ा नंबर है वो कौन सा है सिक्स, सिक्स बड़ा डिजिट है, सिक्स के बाद फाइव आएगा और फाइव कितने टाइम्स यूज हो रहा है, टू टाइम्स यूज हो रहा है, यानी कि दो बार ही हम लिखेंगे एक साथ ही फाइव और फाइव, देन टू, लास्ट में क्या होगी जीरो, तो ये बन गया है nine lakh nine lakh sixty five thousand five hundred twenty. Now C part, C part की स्टेटमेंट गिवन है दिस, हाँ जी Greatest नंबर लिखना है, Greatest नंबर, Greatest नंबर लिखना है तो सबसे बड़े वाला डिजिट सबसे पहले उठाएंगे nine, then eight, then six, उसके बाद फाइव और लास्ट में सबसे स्मॉलेस्ट नंबर। Greatest लिखने के लिए सबसे पहले सबसे बड़ा होता है, फिर उससे छोटा डिजिट सिलेक्ट करते हैं, फिर उससे छोटा और लास्ट में सबसे छोटा, तो ये बन गया हमारा ninety eight thousand six hundred fifty. Now D, इसमें Greatest नंबर लिखेंगे। Greatest नंबर क्या बनेगा? इन डिजिट को इनका प्लेस चेंज करने के बाद, पोजीशन चेंज करने के बाद जो Greatest नंबर होगा वो होगा सबसे पहले सबसे बड़ा डिजिट यहाँ पे यूज हो रहा है एट। एट कितनी बार यूज हो रहा है? टू टाइम्स। तो हम यहाँ पे पहले टू टाइम्स एट लिखेंगे, then six, five, one and at the last zero. हाँ जी, तो बन गया eight lakh eighty six thousand five hundred ten. ये डी पार्ट तक हमने किया है। आगे E part, F, F part, G and H, ये चारों पार्ट भी बिल्कुल सेम है। आप सभी को, सभी पार्ट्स इसके ट्राई करोगे। हाँ जी, now question number seventh, write the smallest six digit number using all the digits from zero to five and no digits is repeated. Statement को ध्यान से पढ़ेंगे कि write the smallest six digit number. क्या राइट करना हमने? स्मॉलेस्ट सिक्स डिजिट नंबर, सबसे स्मॉलेस्ट सिक्स डिजिट का नंबर लिखना है using all the digits from zero to five. Zero to five digits को यूज करके सिक्स डिजिट का सबसे स्मॉलेस्ट नंबर हमने लिखना है and no digit is repeated, और कोई भी डिजिट रिपीट नहीं होना चाहिए। तो हम देखते हैं कौन से डिजिट हम यूज करेंगे। तो लिखेंगे गिवन डिजिट्स। गिवन डिजिट्स क्या है हमें? जीरो टू फाइव है, जीरो टू फाइव। तो जीरो टू फाइव हमारे कौन कौन से डिजिट होते हैं? Zero, one, two, three, four and five. ये डिजिट है जीरो टू फाइव, यानी कि कितने डिजिट हो गए हमारे? सिक्स। इन सिक्स डिजिट को आपने यूज करके सबसे स्मॉलेस्ट नंबर लिखना है। स्मॉलेस्ट नंबर लिखने के लिए हम क्या करते हैं, जो हमें डिजिट्स होते हैं उनको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करते हैं। पहले भी हमने इससे रिलेटेड क्वेश्चन किए हैं इसी एक्सरसाइज के। तो हम जब भी हमने स्मॉलेस्ट डिजिट्स हमें गिवन होते हैं तो हमने स्मॉलेस्ट और Greatest नंबर हम लिखना होता था। तो कैसे करते थे, जब भी हमने स्मॉलेस्ट नंबर लिखना होता है तो हम डिजिट्स को असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करते हैं, लेकिन अगर, अगर हमने Greatest नंबर लिखना होता है तो डिजिट्स को हम डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करते हैं। तो यहाँ पे हमने स्मॉलेस्ट नंबर लिखना है तो जो गिवन डिजिट्स हमें जीरो टू फाइव हम उन्हें असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करेंगे। तो लिखते हैं यहाँ पे arrange the given digits, arrange the digits in ascending order. Ascending order mean smallest to greatest, यानी कि डिजिट्स को हम स्मॉलेस्ट टू Greatest अरेंज करेंगे तभी हमारा स्मॉलेस्ट नंबर लिखा जाएगा। हाँ जी, स्मॉलेस्ट टू Greatest लिखेंगे तो सबसे पहले सबसे स्मॉलेस्ट है zero, then one, two, three, four, five. ये जो डिजिट्स हमारे जीरो टू फाइव ये हमारे ऑलरेडी असेंडिंग ऑर्डर में है तो हम इसी टाइप से लिख लेंगे क्योंकि जीरो से बड़ा वन है, then two, three, four and last में फाइव। अब हम स्मॉलेस्ट नंबर लिखने जा रहे हैं सिक्स डिजिट का स्मॉलेस्ट।
number. Smallest number क्या हो गया? स्मॉलेस्ट जो असेंडिंग ऑर्डर में डिजिट हम अरेंज करते हैं, हम उन्हें यहाँ पे इस टाइप से लिख देते हैं, वो हमारा नंबर बन जाता है। लेकिन यहाँ पे क्या है, सबसे first of all zero use करके अगर हम ज़ीरो को फर्स्टली हम यहाँ पे लिखेंगे और बाद में उससे बड़े डिजिट लिखेंगे तो क्या होगा, ये हमारा फाइव डिजिट का नंबर बन जाएगा और हमें चाहिए सिक्स डिजिट का नंबर। फाइव डिजिट का नंबर बन जाएगा, सिक्स डिजिट का नंबर नहीं बनेगा, इसलिए हम ज़ीरो को सेकेंड ज़ीरो को हम सेकेंड नंबर पे यूज़ करेंगे। पहले हम कौन सा नंबर यूज़ करेंगे? वन, क्योंकि हमें सिक्स डिजिट का नंबर चाहिए, ज़ीरो के आगे कोई वैल्यू नहीं होती, इसलिए हम ज़ीरो को सेकंड नंबर पे ले जाएँगे। तो पहले वन लिखेंगे, फिर then zero, then two, three, four and five. तो ये बन गया सबसे smallest number one lakh two thousand three hundred forty five. Now question number eight है, write the greatest seven digit number. सबसे Greatest सेवन डिजिट नंबर लिखना है। Using all the digits from zero sorry one to seven, one to seven के सभी डिजिट यूज करके Greatest सेवन डिजिट नंबर लिखना है। And no digit is repeated, और कोई भी डिजिट रिपीट नहीं होना चाहिए, यानी कि कोई भी डिजिट इनसे वन टू सेवन के बीच में टू टाइम्स यूज नहीं होना चाहिए, हर एक डिजिट ओनली वन टाइम्स ही यूज होगा। तो हमने सेवन डिजिट का सबसे Greatest नंबर लिखना है। सबसे पहले हम लिखेंगे गिवन डिजिट्स, जो हमें डिजिट्स यहाँ पे गिवन है वो कौन से हैं, गिवन डिजिट्स हैं one two seven, one two seven है, यानी कि वन टू सेवन कौन कौन से, one two three four five six and seven. ये हमारे कितने डिजिट्स हो गए, सेवन। तो इनको यूज करके Greatest नंबर लिखना है। जब हमने बताया आपको कि जब स्मॉलेस्ट नंबर लिखते हैं तो डिजिट्स को हम असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करते हैं, लेकिन जब हमने Greatest लिखना है तो डिजिट्स को अरेंज करेंगे डिसेंडिंग ऑर्डर में। डिसेंडिंग में डिक्रीजिंग ऑर्डर, यानी कि Greatest टू स्मॉलेस्ट, यानी कि सबसे बड़ा फिर उससे छोटा। Arrange the digits in descending order. Descending order में अरेंज करेंगे, यानी कि सबसे डिसेंडिंग मीन डिक्रीजिंग ऑर्डर, यानी कि smallest to biggest to smallest, यानी कि सबसे बड़ा नंबर आएगा सबसे पहले seven, then six, five, four, three, two and one. अब क्या लिखना है, जब डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज किया तो ऐसे कौन सा नंबर लिखेंगे हम, Greatest नंबर। सबसे Greatest नंबर लिखेंगे सेवन डिजिट का, इन डिजिट को यूज करके। तो इनको एज इट इज हम यहाँ लिख देंगे क्योंकि डिसेंडिंग ऑर्डर में हमने अरेंज किया इन्हें। Seven, six, five, four, three, two, one. हाँ जी, ये seventy six lakh fifty four thousand three hundred twenty one ये आया है सेवन डिजिट का सबसे Greatest नंबर। Thank you.